हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, एक से दो दिन पहले मैं एक वीडियो बनाया हुआ था जी टी ए फाइव को हम स्टीम से कैसे परचेस कर सकते हैं। तो उसमें लगभग एक से दो घंटे के अंदर ही मेरे चैनल में कम्युनिटी गाइडलाइन आ गया था और उस कंटेंट को रिमूव कर दिया गया था। और उसमें कम्युनिटी गाइडलाइन में लिखा हुआ था डेंजरस और हार्मफुल कंटेंट करके, जबकि ऐसा कुछ भी मैं यूज नहीं किया था, ना ही उसको मैं फ्री में दिलाने की कोशिश कर रहा था और ना ही कोई हैकिंग का तरीका बताया था। उसके बाद भी उसको रिमूव कर दिया जाता है। अब जब भी चैनल में कम्युनिटी गाइडलाइन आता है तो उसमें अपील के एक ऑप्शन रहता है, तो मैं अपने में अपील करने का कोशिश किया तो जैसे ही अपील किया, लगभग दो से तीन मिनट हुआ होगा अपील किए हुए, तुरंत के तुरंत मेरे में नोटिफिकेशन आता है अपील ग्रांटेड करके और मेरे चैनल में मेरा कंटेंट वापस आ जाता है। अभी आप चेक करेंगे तो मेरे चैनल में वो वीडियो दिखाई देगा। अब पहली बात मुझे ये समझ नहीं आया कि मैं ऐसा कुछ भी यूज नहीं किया था, उसके बाद भी ये कम्युनिटी गाइडलाइन क्यों आया मेरे चैनल में। और दूसरा बात ये समझ नहीं आया, अगर मैं अपील किया भी और उन लोग मेरे कंटेंट को दोबारा रिव्यू भी किए तो मेरा नौ मिनट का वीडियो है उसको दो से तीन मिनट में उन लोग कैसे रिव्यू कर लिए। अब मेरा कंटेंट वापस आ गया मेरे चैनल में और कम्युनिटी गाइडलाइन भी रिमूव हो गया। ये तो मेरे लिए अच्छी बात है, लेकिन ऐसे में यार यूट्यूब के ऊपर से भरोसा कम हो जाता है। मैं इतने अच्छे से वीडियो बनाने को कोशिश करता हूँ, मतलब कुछ भी गलती ना रहे, हर एक गाइडलाइन का ध्यान रखता हूँ, उसके बाद भी बिना मतलब को उसमें कम्युनिटी गाइडलाइन आ जाता है। और उसके बाद अपील करने पर भी इन लोग ऐसे टाइप का उसको अपील अप्रूव करते हैं जैसे कि उन लोग देखे ही नहीं है। तो चलो ये सब अब छोड़ते हैं, ये सब तो होते ही रहता है। मेरे में पहले भी एक फेक कॉपीराइट स्ट्राइक आ चुका है और उसको मैं रिमूव करने का बहुत कोशिश किया, ऊपर से वो डिमांड भी कर रहे थे मेरे से पैसे के, मतलब कि फेक कॉपीराइट स्ट्राइक को हटाने का। यूट्यूब से मैं बहुत बात किया लेकिन यूट्यूब ने नहीं हटाया था मेरा फेक कॉपीराइट स्ट्राइक। तो अब इन सब का तो आदत हो गया है, ये सब तो होते ही रहता है। चलो आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो गाइस इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जैसे हम Free Fire या फिर Free Fire max को ओपन करते हैं और उसमें आपके में जो character रहता है वो ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा है, या फिर आप गेम के अंदर भी जा रहे हो उसमें भी ब्लैक कलर का character आ रहा है। तो ये बेसिकली ग्राफिक्स का ही प्रॉब्लम रहता है। ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो बस इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, आपका प्रॉब्लम पूरा पूरा सॉल्व हो जाएगा। और गाइस आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज यार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों Free Fire में जो black character का प्रॉब्लम है ये किसी किसी मोबाइल बस में आता है। अब मेरे में नहीं आया है, इस कारण से अब मैं ला करके भी नहीं दिखा सकता क्योंकि आता ही नहीं है, बहुत कम मोबाइल में ये प्रॉब्लम आता है। फिर भी एक कमेंट आया हुआ था इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो दोस्तों आपके में अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा होगा तो Free Fire का इसमें कुछ भी मतलब प्रॉब्लम नहीं रहता, ठीक है। तो इसको हम लोग को पूरा पूरा क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करेंगे उसके बाद आपके मोबाइल में अबाउट फोन दिखेगा, उसके अंदर आपको जाना है। हो सकता है ऊपर में होगा या फिर किसी किसी मोबाइल में सबसे लास्ट में रहता है। अबाउट फोन में आने के बाद अगर आपका रेडमी का मोबाइल होगा तो यहाँ पर एम आई यू आई वर्जन दिखाई दे रहा है, इसको आपको तीन से चार बार लगातार टैप करना है। अगर आपका एम आई यू का मोबाइल नहीं है, रेडमी का मोबाइल नहीं है, तो उस सिचुएशन में आपके में यहाँ पर कहीं पर बिल्ड नंबर दिखाई दे रहा होगा या फिर यहाँ पर नहीं दिखाई देगा तो ऑल स्पेक का इसमें ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ऐसा कुछ भी ऑप्शन होगा तो उसके अंदर आपको बिल्ड नंबर करके दिखाई देगा, तो उसको आपको 3 से 4 बार लगातार क्लिक करना है, तब आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। अगर आपके मोबाइल में नहीं भी बन पा रहा है तो आप सिंपली गूगल कर सकते हैं how to turn on developer option और अपने मोबाइल का मतलब डिवाइस का मॉडल नंबर डाल दीजिएगा और आपको इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिख जाएगा। अब डेवलपर ऑप्शन इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर से बैक आना है। बैक आने के बाद सिंपली सर्च में आप डेवलपर ऑप्शन लिख करके भी सर्च कर सकते हो। और वैसे रेडमी का मोबाइल होगा तो इसमें मैं बता देता हूँ, इसमें यहाँ पर एडिशनल सेटिंग रहता है, इसी के अंदर हम लोग को डेवलपर ऑप्शन देखने को मिलता है। अब ये बहुत सारे मोबाइल में अलग अलग जगह पे होता है, इसीलिए मैं सर्च में लिखने के लिए बोला। सर्च में भी लिखेंगे तो डायरेक्ट भी आपको मिल जाएगा और वैसे ढूंढेंगे तब भी आपको मिल जाएगा। अब एडिशनल सेटिंग में आने के बाद नीचे आएंगे तो डेवलपर ऑप्शन करके मिल जाएगा यहाँ पर सेटिंग, इसको आपको क्लिक करना है। अब इस प्रॉब्लम को solve करने के लिए डेवलपर ऑप्शन के अंदर बहुत सारा सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगा। अब मुझे नहीं पता इसमें से कौन सा आपके में वर्क करेगा, कुछ मोबाइल में कोई सेटिंग वर्क करेगा लेकिन कुछ मोबाइल में कोई सेटिंग वर्क करेगा। अब जितना इसमें सेटिंग है जो ग्राफिक्स से रिलेटेड है उन सबको मैं आपको बता देता हूँ, उन सबको आपको ट्राई करके देखना है। अब ट्राई कैसे करना है उसका भी मैं एक तरीका बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर लॉगर बफर साइज करके दिखाई देगा, इसको आपको क्लिक करना है और इसमें आपको चेंजेस करके देखना है। जैसे फोर एम बी आपको सिलेक्ट कर लेना है और आप जो भी चीज चेंज करेंगे उसको आपको ध्यान रखना है। हो सकता है अगर आप ज्यादा चीज चेंज कर रहे हैं तो एक कॉपी में आप नोट करते जाइए क्या क्या सेटिंग को आप चेंज कर रहे हैं। तो इसमें से जैसे इसको लॉगर बफर साइज को मैं फोर एम बी कर दिया। अब इसके बाद हम लोग को अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के बाद Free Fire को ओपन करके देखना है character का जो प्रॉब्लम है वो solve हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर नहीं होता है तो इसमें एक दूसरा सेटिंग दूसरे से रिलेट बिल्कुल भी नहीं करता है, तो इसको हम लोग को फिर से सेम टू सेम जैसा पहले था वही कर देना है, नहीं तो फिर अदर सेटिंग में कुछ ना कुछ इसका रिफ्लेक्शन दिखाई देगा आपके मोबाइल में। इसी कारण से सेम टू सेम पहले जैसा आपको कर देना है। अब उस सेटिंग को ट्राई करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर हार्डवेयर एक्सेलरेटेड करके एक ऑप्शन दिखाई देगा, उसी के अंदर जितना भी सेटिंग है ये सब ग्राफिक्स के लिए ज्यादातर है। इसमें से जो जो है उन सबको मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर force four X M S A A करके लिखा हुआ है, इस सेटिंग को हम लोग को ऑन कर देना है। ये अगर ऑफ है तो इसको आप ऑन कर सकते हैं और उसके बाद ट्राई करके देख सकते हैं। इससे बहुत ही ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि आपका प्रॉब्लम solve हो जाएगा। एक सेटिंग इसको आपको करना है और दूसरा सेटिंग यहाँ पर देख लीजिए ऑलवेज यूज जीपीयू करके दिखाई दे रहा है, तो ये तो जीपीयू से रिलेटेड ही है, जो ग्राफिक्स का प्रॉब्लम के कारण ही ब्लैक स्क्रीन आता है, तो ये भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दोनों सेटिंग जो फोर्स फोर एक्स करके है और ये डिस्प्ले हार्डवेयर एच डब्ल्यू लिखा हुआ है, ये दोनों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन दोनों को आपको ऑन जरूर से करना है और ऑन करने के बाद अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के बाद Free Fire को ओपन करना है और उसके बाद आपका प्रॉब्लम solve होने का बहुत ही ज्यादा चांसेस है। और अगर इसके बाद भी आपके में solve नहीं होता है तो इन सेटिंग को भी सेम टू सेम वही करना है, दोनों को ऑफ कर देना है अगर आपके में ऑफ था पहले से। अब इसके बाद लास्ट सेटिंग ये आप ट्राई कर सकते हैं। आप नीचे आएंगे तो एप्स का एक सेक्शन दिखेगा, इसके अंदर एक ऑप्शन रहता है don't keep activities, इसको आपको ऑन कर देना है। तो इसको अगर आप ऑन कर लेंगे और उसके बाद मोबाइल को रेस्ट करेंगे तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है अगर परफॉर्मेंस के कारण आपके में black character का प्रॉब्लम आ रहा है। अब इतना सबको आप ट्राई करेंगे गाइस तो आपके में black character का प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा और आप आराम से Free Fire को खेल पाएंगे। लेकिन इन सभी सेटिंग को चेंज करने से पहले गाइस आपको बस एक ही बात का ध्यान रखना है, आप जो भी सेटिंग में चेंजेस कर रहे हैं उन सबको आपको याद रखना है और उसके बाद अगर वो काम नहीं करता है तो उसको फिर से ऑफ कर देना है, नहीं तो ये आपके एंड्रॉयड के दूसरे सेटिंग को भी इफेक्ट करते हैं। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगा गाइस तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो में, अभी के लिए सभी को बाय बाय।